नमस्कारम सद्गुरू, क्या आप बता सकते हैं औरा क्या होती है? क्या? औरा, A-U-R-A औरा धर्ती पर मौजूद हर्पदार्थ कि आसपास उर्जा का एक शेत्र होता है या धर्ती पर जिसे आप एक पदार्थ की तरह देखते हैं वो असल में उर्जा है ये एक वैज्ञानिक तथ्या है कि पूरा अस्तित्व बस उर्जा है उर्जा के एक हिस्से ने खुद को स्पंदन के खास तर में प्रकट किया है जो इसे एक भौतिक आकार देता है उर्जा का एक दूसरा हिस्सा खुद को भौतिक रूप में प्रकट नहीं करता लेगिन फिर भी इसका एक आकार है तो वो आकार जो अभी तक भौतिक नहीं है या फिर भौतिक बनने से इंकार करता है लेगिन फिर भी एक आकार कायम रखता है वो औरा है या उसे औरा कहा जाता है औरा कई तरह की होती है एक व्यक्ति की औरा बिलकुल काले से लेकर एकदम सफेद तक हो सकती है इन दोनों के बीच लाखों शेड्ज होते हैं मूल रूप से आप अभी जो हैं उसकी भौतिक, मानसिक, भावनात्मक और उर्जा स्थिती एक तरह से आपकी औरा के द्वारा दर्शाई जाती है या ये औरा में दिखती है इसके बारे में बहुत सारी विच्टर बाते कही जा चुकी हैं खास कर आज की न्यू एज कम्योणिटी के द्वारा इसमें से काफी कुछ कालपनिक है लेकिन इसमें थोड़ी सच्चाई भी है मुझे नहीं लगता कि आपको इन चीजों की चिंता करनी चाहिए लोगों की औरा देखने की कोशिश मत कीजिए औरा इंसान की बाहरी परत है मैं चाहूंगा कि आप किसी जीव के अंतरतम को थोड़ा अधिक देखें बाहरी सत्य को देखने की बजाए बाहरी सत्य डॉक्टरों के लिए होती है क्योंकि वो इनसान के किसी बहुत एक हिस्से को ठीक करना चाहते हैं जिसमें कुछ गडबड़ी आ रही हो बाहरी सत्य एक आध्यात्मिक साधक के लिए दिल्चस्पी की चीज नहीं होनी चाहिए त्वच्चा के तुलना में ये और भी ज्यादस सत्य ही है जिसे आप औरा कहते हैं वो त्वच्चा के तुलना में और भी ज्यादस सत्य ही है क्योंकि ये और भी ज्यादा बाहर है तो इसमें कुछ अगर किसी में परियाप्त अंतरत्रिष्टी है हो सकता है कि ये कुछ आपको उस व्यक्ति की प्रकृती तक थोड़ी पहुँचते लेकिन आप उस इंसान के केवल मनो वैग्यानिक, भावनात्मक और भौतिक धांचों को देख रहे हैं बहतर होगा कि आध्यात्मिक मार्क पर चलने वाले लोग औरा को अंदेखा करें अपनी और हर किसी की और अंतरतम पर ध्यान केंद्रित करें अगर आपका ध्यान अंतरतम पर केंद्रित है तो आपकी औरा शांदार होगी अगर आप सताय पर ध्यान के इंद्रित करते हैं तो आपके औरा दैनी होगी तो औरा को मत देखते रहिए दूसरे लोगों की और अपनी समय आ गया है कि आप इसके और उसके अंतरतम को देखें अगर आप इसके अंतरतम को देखते हैं तो स्वाभाविक रूप से आप हर चीज के अंतरतम को देखेंगे, क्योंकि अंतरतम में ये और वो नहीं होता, अंतरतम में सिर्फ ये होता है, सतय पर ये और वो होता है. तो लोग कहते हैं कि सुन्दरता स्किन डीप होती है, हाँ, कुछ तरह कि सुन्दरता स्किन डीप होती है, आपको वो व्यक्ति अच्छा नहीं लगेगा जिसके त्वचा छील दी गई हो, अगर आपको किसी की त्वचा छिली हुई दिखी, तो आपको नहीं लगेगा कि वो सुन्दर है, चाहे वो वहीं इनसान हो, उस तरह से हाँ, लेकिन औरा स्किन डीप भी नहीं है, तो उस पर समय बर्बाद करने का कोई फाइदा नहीं है, अगर आप अंतरतम के प्रती जागरूख हो जाते हैं, तो शायद सत्य आपको दिखने लगे, लेकिन आपका लोगों की औरा को देखने और पढ़ने की कोशिश करना एक बेवकूफी भरा काम है, ऐसी चीजों को करने की कोशिश में आप अपना जीवन बर्बाद करेंगे, अगर आप जागरूख हैं, अगर आपका बोध कहरा है, तो शायद आप चीजें देखें, जो चीजें मौजूद हैं, उनको देखना अच्छा है, अगर आप उन चीजों को देखना शुरू कर देते हैं, जो मौजूद नहीं हैं, तो आप आश्रम से पागल खाने की ओर बढ़ रहे हैं, अगर आप मेंसे बहुत से उस दिशा में जाते हैं, तो हम आश्रम को पागल खाने में बदल सकते हैं, हाँ, तो ये बहुत मैद्वपून है, हम इसे आश्रम की तरह ही रखना चाहते हैं, आप इसे पागल खाना बनाना चाहते हैं? नहीं, हम इसे आश्रम ही रखना चाहते हैं, अगर आप इसे आश्रम की तरह रखना चाहते हैं, तो आपको अंतरतम पर ध्यान के इंद्रित करना चाहिए, ना कि सतय पर. बहुत ज़्यादा सतय ही होने का मतलब है, कि हम इस जगा को पागल खाना बना देंगे. हर तरह के संकी, जो विश्वास करते हैं, कि वो आध्यात्मिक हैं, दर्ती पर इस तरह के बहुत हैं, वो सबसे बड़ी बाधा हैं, जो दूसरों को आध्यात्मिक्ता की तलाश से रोग देते हैं. इस तरह के कई सारे संक्यों की वज़े से, सही सोच रखने वाले समझधार लोग आध्यात्मिक्ता से कोई भी वास्ता नहीं रखना चाहते. तो कृपिया इस जगा को पागल खाना मत बनाईए, अगर आप वहाँ जाना चाहते हैं, तो हम आपको प्रमोट कर देंगे, लेकिन इस जगा को पागल खाना मत बनाईए.